पास वो आने लगे जरा
आज हम बात करेंगे एक ऐसी अभिनेत्री की जो 90 के दशक में अपनी मासूमियत भरी अदाओं से हर किसी का दिल जीत लेती थी, जो इंडस्ट्री की एक जानी मानी शख्सियत रही हैं। यह अभिनेत्री न सिर्फ अपनी Acting बल्कि अपनी जादुई आवाज के लिए भी जानी जाती थी। Singing की दुनिया में काफी एक्टिव थी, वहीं लोग उनकी खूबसूरती के भी कायल थे। लेकिन तभी कुछ ऐसा हुआ कि उनकी पूरी जिंदगी ही बदल गई। जिस वक्त ये एक्ट्रेस अपने करियर के चरम पर थी और अपने सक्सेस को एंजॉय कर रही थी, उसी वक्त एक ऐसी घटना हुई कि जिसने रातों रात इनकी लाइफ बदल दी और उन्हें Acting और Singing दोनों ही छोड़नी पड़ी। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं अभिनेत्री Raageshwari Loomba की, जिन्होंने गोविंदा, अक्षय कुमार और चंकी पांडे जैसे दिग्गज कलाकारों के साथ काम किया और सैफ अली खान के साथ भी रोमांस करती हुई नजर आई थी। लेकिन कुछ बेहद सफल फिल्मों और म्यूजिक एल्बम करने के बाद एक हादसे ने उनसे सब कुछ छीन लिया। आखिर ऐसा क्या हुआ था Raageshwari के साथ और आजकल कहाँ है और किस हालात में है, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। आज हम जानेंगे Raageshwari की फिल्मी और Singing करियर के साथ साथ उस घटना के बारे में जिसने इनसे इनका सब कुछ छीन लिया। मेरा नाम संदीप है और आप देख रहे हैं YouTube channel life story and biography. दोस्तों, Raageshwari का जन्म 19 जुलाई 1977 को मुंबई में त्रिलोक सिंह लुम्बा और वीरा लुम्बा के घर पर हुआ था। Raageshwari के पिता त्रिलोक सिंह लुम्बा संगीतकार और नेशनल अवार्ड विनर रहे हैं। इनका एक भाई भी है जिसका नाम है ऋषभ लुम्बा। Raageshwari ने ऑक्सिलियम कॉन्वेंट हाई स्कूल से पढ़ाई की। इनको बचपन से ही Acting और मॉडलिंग का शौक था और एक संगीतकार की बेटी होने की वजह से उनमें संगीत के प्रति भी गहरा लगाव था। बचपन में Raageshwari अपने दोस्तों के बीच राज नाम से मशहूर थी और उन्हें शोबिज और ग्लैमर इंडस्ट्री बचपन से ही आकर्षित किया करते थे। उन्होंने छोटी सी उम्र से ही मॉडलिंग करनी शुरू कर दी और इसी दौरान मात्र 16 साल की उम्र में उन्हें फिल्म आंखें ऑफर हुई, जिसमें उनके अपोजिट चंकी पांडे थे और साथ में गोविंदा जैसे दिग्गज कलाकारों ने भी काम किया था। ये फिल्म जबरदस्त हिट रही और Raageshwari स्टार बन गई। इसके बाद वो अगले साल फिल्म मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी में नजर आए, जिसमें अक्षय कुमार की बहन और सैफ अली खान की हीरोइन के रोल में दिखी थीं। इस फिल्म में Raageshwari की खूबसूरती ने लोगों को अपना दीवाना बनाया था। इसके बाद वो जिद, दिल आ गया, दिल कितना नादान है, तुम जियो हजारों साल और मुंबई से आया मेरा दोस्त जैसी फिल्मों में भी काम किया। Raageshwari ने अपने फिल्मी करियर में कुछ ही फिल्में की और वो शायद इसलिए क्योंकि उन्हें एहसास हो गया था कि उन्हें Acting से ज्यादा Singing में दिलचस्पी है और वो Singing के क्षेत्र में ही नाम कमाना चाहती हैं और इसलिए महज 22 साल की उम्र में ही उन्होंने अपने गाने लिखने और मीडिया आउटलेट्स में भेजने शुरू कर दिए थे। लेकिन दुर्भाग्य से उनका एल्बम हर जगह रिजेक्ट हो जाया करता था। थक हार कर आखिरकार Raageshwari ने पिता और अपने सगे भाई की मदद से अपना पहला एल्बम रिलीज किया जिसमें उन्होंने खुद Acting भी की थी। Raageshwari की खूबसूरत आवाज ने उन्हें रातों रात स्टार बना दिया। अपने एल्बम के लिए Raageshwari ने न सिर्फ ढेरों अवार्ड जीते, बल्कि वो 90 के दशक की सबसे पॉपुलर पॉप स्टार भी बन गई। उन दिनों Raageshwari अपने सफलताओं को एंजॉय कर रही थी। अपने कॉन्सर्ट के लिए देश विदेश में ट्रैवल भी कर रही थी। वो अपने करियर के चरम पर पहुंच रही थी कि तभी Raageshwari के साथ कुछ ऐसा हुआ कि उनका पूरा करियर ही चौपट हो गया। दरअसल उन्हें एक रात अचानक पैरालिसिस का दौरा पड़ा और Raageshwari के चेहरे की एक तरफ की मांसपेशियां अस्थायी रूप से कमजोर हो गई। जी हाँ, वो एक रात एकदम उठी और अपने चेहरे पर कुछ बदलाव महसूस किया। डॉक्टर ने बताया कि उनके चेहरे और चेस्ट का आधा हिस्सा सुन्न हो गया है। वो बात तक करने की स्थिति में नहीं थी। पैरालिसिस अटैक पड़ने के बाद Raageshwari की दुनिया में मानो उथल पुथल मच गई। वो घर से अस्पताल और अस्पताल से घर उलझ कर रह गए और अपने आप को ठीक करने के लिए उन्होंने थेरेपी के साथ साथ योगा का भी सहारा लिया। Raageshwari ने इस बारे में एक बार बात करते हुए बताया था कि एक दिन जब सुबह ब्रश करने के लिए उठी तो अपने मुंह में पानी को रोक नहीं पा रही थी। उस दिन एक स्कूल के लिए मेरा चैरिटी शो था और अवार्ड शो के लिए एक ओपनिंग एक्ट भी था। मेरे चेहरे और चेस्ट का आधा हिस्सा सुन्न हो गया था। जब मैंने बात करनी चाहिए तो मेरे होंठ मेरे कान तक पहुंच गए थे। अपने आप को पहचान भी नहीं पा रही थी। मेरी आवाज नहीं निकल रही थी। मैं बात नहीं कर पा रही थी। मैंने थेरेपी लेनी शुरू की। पैरालिसिस का यह अटैक उन लोगों को ज्यादा होता है जो अपना गुस्सा जाहिर नहीं कर पाते हैं। Raageshwari ने बड़े ही बहादुरी से इस बीमारी का सामना किया और कुछ ही सालों में वो पूरी तरह से ठीक हो गई। हालांकि एक चीज जो बदल गई थी वो ये थी कि अब उन्हें गाने में दिक्कत होने लगी थी। ऐसे में एक गंभीर बीमारी से उबरने के बाद Raageshwari ने फैसला किया कि अब वो गाना नहीं गाएंगी। 27 जनवरी 2014 को Raageshwari ने अपने माता पिता के कहने पर शादी कर ली। Raageshwari ने लंदन में रहने वाले वकील सुधांशु स्वरूप से शादी की। Raageshwari ने जब सुधांशु से शादी की तब उनकी उम्र 38 साल थी। 40 की उम्र में साल 2016 में Raageshwari ने एक प्यारी सी बेटी को जन्म दिया, जिसका नाम इन्होंने समाया स्वरूप रखा है। अब Raageshwari अपने पति के साथ लंदन में ही रहती हैं। वो फिल्मों और म्यूजिक वर्ल्ड से दूर फैमिली के साथ अपना ड्रीम लाइफ एंजॉय कर रही हैं। फिलहाल Raageshwari ने शोबीज और ग्लैमर की दुनिया से दूरी बना ली है। हालांकि वो कुछ टीवी सीरियल्स में नजर जरूर आई थी। आज Raageshwari का लुक काफी बदल गया है। आज Raageshwari को देखकर पहचान पाना बेहद मुश्किल होता है। भले ही अब हम उन्हें गाते हुए न देख सकें, लेकिन हम सभी ये जरूर चाहते हैं कि वो एक बार फिर से फिल्मी पर्दे पर वापसी करके और Acting की दुनिया में वापस लौट आए। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में बस इतना ही। क्या Raageshwari की फिल्में आपको पसंद आई थी? Raageshwari जी आपको कैसी लगती थी? आप कमेंट करके हमें जरूर बताना। मिलता हूं अगले वीडियो में। जय हिंद।